आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ फ्राइड फूल गोभी और आलू की एक बहुत ही शानदार और डिलीशियस सब्जी की रेसिपी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर मैं एक कटोरी के बराबर तेल को कढ़ाई में ऐड कर रही हूँ। तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। यहाँ पर मैंने phoolgobhi को इस तरीके से मोटे चंक्स में चॉप कर लिया है। इसे गरम तेल में ऐड कर देंगे। थोड़ा सा बिल्कुल नमक ऐड कर देंगे। अब हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं कलर के हो जाते, इन्हें फ्राई कर लेंगे। phoolgobhi हमारी फ्राई होकर रेडी हो चुकी है। अब इसे एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। उसी तेल में अब हम आलू फ्राई कर लेते हैं। दो आलू को मैंने इस तरीके से चॉप करके लिया हुआ है। बिल्कुल थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। इन्हें भी मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। आलू हमारे अच्छे से फ्राई होकर रेडी हो चुके हैं, बाहर निकाल लेते हैं। तो चलिए अब हम हमारी सब्जी बना लेते हैं। एक कढ़ाई में चार से पाँच टेबलस्पून के करीब तेल को अच्छे से गर्म कर ले। हाफ टेबलस्पून जीरा ऐड कर देंगे। एक चौथाई टेबलस्पून हींग ऐड कर देंगे। हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। थोड़ी देर धीमी फ्लेम पर इन्हें भून लेंगे। कुटी हुई अदरक ऐड कर देंगे। थोड़ी देर इसे भी तेल में भून लेंगे। इसे सब्जी का स्वाद दो गुना बढ़ जाएगा। अब हम एक प्याज को इस तरीके से लंबा लंबा चॉप करके ऐड कर देंगे। तेल में इसे मिक्स कर देंगे। सॉफ्ट एंड गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को चढ़ जाने देंगे। प्याज हमारे चढ़कर रेडी हो चुके हैं। अब हम एक चॉप किया हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। थोड़े से चॉप किए हुए गाजर ऐड कर देंगे। चॉप किए हुए शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। सभी को तेल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। दो तीन टेबल स्पून के करीब पानी ऐड कर देंगे ताकि सब्जियां आपकी कढ़ाई में चिपके नहीं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ढक कर अब सब्जी को जब तक सभी सब्जियां चढ़ नहीं जाती कुक होने देंगे। बीच-बीच में चलाते रहे। सब्जियां हमारे अच्छे से कुक होकर रेडी हो चुकी है।
अब हम फ्राई किए हुए phoolgobhi और आलू को पैन में ऐड कर देंगे। इस तरीके से इस सब्जी को आप एक बार ज़रूर से बनाकर ट्राई दें, आपको ये काफ़ी पसंद आएगा। एक टेबलस्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून के करीब धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स दे देंगे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताएं और अगर अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करना ना भूलें। अब हम सब्जी को ढककर दो तीन मिनट धीमी आंच पर कुक होने देंगे। सब्जी हमारी कुक होकर रेडी हो चुकी है। धनिया पत्ती से गार्निश करके गर्मा गर्म पराठा, रोटी या फिर पूरी के साथ सर्व कर ले। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video.